सिक्स्थ क्वेश्चन में हमसे कहा गया students, convert given percents to decimal fractions and also to fractions in simplest forms. इसका ये मतलब है स्टूडेंट्स कि इस क्वेश्चन में हमें परसेंट्स दी गई हैं और हमें उन परसेंट्स को पहले तो डेसिमल में कन्वर्ट करना है और उसके बाद उन्हीं परसेंट्स को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है और फिर फ्रैक्शन को सिंपलेस्ट फॉर्म में लेकर आना है, यानी कि फ्रैक्शन को आप जितना काट कर दिखा सकते हैं उतना काट के दिखाना है। ए पार्ट में हमें दिया गया स्टूडेंट्स 25%, तो सबसे पहले हम 25% को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। तो इसके सॉल्यूशन में हम लिखेंगे 25% इज इक्वल टू 25 अपॉन 100। इस एक्सरसाइज की बेसिक वीडियो में हमने आपको समझाया था स्टूडेंट्स कि जब भी आपको किसी परसेंट को डेसिमल में कन्वर्ट करना हो, जैसे कि यहाँ पर हमें 25% को डेसिमल में कन्वर्ट करना है, तो आप उस नंबर को 100 से डिवाइड कर देंगे। जैसे कि यहाँ हमें 25% को डेसिमल में कन्वर्ट करना है तो हम यहाँ पर 25 को 100 से डिवाइड करेंगे, तो अब हमें जो आंसर मिलेगा वो डेसिमल में होगा। अब हम 25 को 100 से कैसे डिवाइड करेंगे इसे ध्यान से समझिएगा स्टूडेंट्स। यहाँ पर डिनोमिनेटर में देखिए दो जीरो हैं, हम डिनोमिनेटर से ये दोनों जीरो हटा देंगे और चेक करेंगे कि न्यूमरेटर में डेसिमल कहाँ पर है। अब देखिए न्यूमरेटर में है 25, यहाँ तो कहीं डेसिमल नहीं है, तो जब कहीं डेसिमल नहीं होता है तो डेसिमल यहाँ लास्ट में होता है। तो जब आप डिनोमिनेटर से ये दो जीरो हटाएंगे तो ये डेसिमल जो यहाँ लास्ट में है ये यहाँ से दो डिजिट शिफ्ट होकर लेफ्ट में यहाँ पर आ जाएगा। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि जो डेसिमल यहाँ लास्ट में था वो दो डिजिट लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होकर यहाँ पर आ गया। डेसिमल से पहले आप ये जीरो लगा सकते हैं, इस जीरो की कोई इंपॉर्टेंस नहीं होती है। तो जब हमने 25% को डेसिमल में कन्वर्ट किया तो हमें आंसर मिला 0.25। अब हम 25% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे। इस एक्सरसाइज की बेसिक वीडियो में हमने आपको समझाया था स्टूडेंट्स कि जब भी आप परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे तो उसके लिए आप उस नंबर को 100 से डिवाइड कर देंगे। जैसे यहाँ पर हमें 25% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है तो हम 25 को 100 से डिवाइड करेंगे। अब देखिए स्टूडेंट्स, ये 25% ऑलरेडी फ्रैक्शन फॉर्म में आ चुका है। अब हमें इसे सिंपलेस्ट फॉर्म में लेकर आना है, यानी हम इस फ्रैक्शन नंबर को जितना काट सकते हैं उतना काट के दिखाना है। अब देखिए 25 और 100 को आपस में सोल्व किया जा सकता है क्योंकि ये दोनों ही नंबर्स 5 की टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को 5 से काट।
अब देखिए फाइव टू द टेन, ये जीरो बचा तो ये जीरो यहाँ पर आ जाएगा। यहाँ पर देखिए फाइव फाइव द ट्वेंटी फाइव. अब ध्यान से देखिए स्टूडेंट्स कि फाइव और ट्वेंटी को भी आपस में सोल्व किया जा सकता है, क्योंकि ये दोनों ही नंबर्स फाइव के टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को फाइव से काटेंगे। अब देखिए फाइव वन द फाइव और यहाँ पर देखिए फाइव फोर द ट्वेंटी, तो यहाँ पर बचा वन अपॉन फोर, तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन अपॉन फोर। अब आप देख सकते हैं स्टूडेंट्स कि हमने 25% को डेसिमल में भी कन्वर्ट करके दिखा दिया है और 25% को फ्रैक्शन में भी कन्वर्ट करके दिखा दिया है। और ये भी याद रखिएगा स्टूडेंट्स कि 25% फ्रैक्शन में तो यहीं पर कन्वर्ट हो गया था, लेकिन हमने इस फ्रैक्शन को सिंपलेस्ट फॉर्म में चेंज करके दिखाया है, यानी कि इस फ्रैक्शन को हम जितना काट के दिखा सकते थे उतना काट के दिखाया है। बी पार्ट में हमें दिया गया स्टूडेंट्स 150%, तो सबसे पहले हम 150% को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। तो इसके सॉल्यूशन में हम लिखेंगे 150% is equal to 150 upon 100। अब देखिए स्टूडेंट्स, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगी। अब यहाँ पर बचा 15 अपॉन 10। अब हम 15 को 10 से डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पर डिनोमिनेटर में देखिए स्टूडेंट्स एक जीरो है, हम इस जीरो को डिनोमिनेटर से हटा देंगे और चेक करेंगे कि न्यूमरेटर में डेसिमल कहाँ पर है। न्यूमरेटर में है 15, कहीं डेसिमल नहीं दिख रहा, तो जब कहीं डेसिमल नहीं होता है तो डेसिमल यहाँ पर लास्ट में होता है। तो जब हम डिनोमिनेटर से इस एक जीरो को हटाएंगे तो ये डेसिमल जो यहाँ पर लास्ट में था ये एक डिजिट लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होकर यहाँ पर आ जाएगा 1 और 5 के बीच में। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 1.5, जो डेसिमल यहाँ पर लास्ट में था वो एक डिजिट लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होकर यहाँ आ गया 1 और 5 के बीच में। तो अब हम कह सकते हैं स्टूडेंट्स कि जब हमने 150% को डेसिमल में कन्वर्ट किया तो हमें आंसर मिला 1.5। अब हम 150% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे और फिर उस फ्रैक्शन को सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करेंगे। तो 150% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करने के लिए हम लिखेंगे स्टूडेंट्स 150% is equal to 150 upon 100। अब देखिए 150% फ्रैक्शन में तो कन्वर्ट हो गया है। अब हमें इस फ्रैक्शन को सिंपलेस्ट फॉर्म में लेकर आना है, यानी कि हम इस फ्रैक्शन को जितना काट के दिखा सकते हैं उतना काट के दिखाना है। अब देखिए स्टूडेंट्स, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगी। अब यहां पर बचा 15 अपॉन 10। 15 और 10 को आपस में सोल्व किया जा सकता है क्योंकि ये दोनों नंबर्स 5 की टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को 5 से काटेंगे। अब देखिए 5 टू द 10 और यहां पर देखिए 5 थ्री द 15।
अब यहाँ पर बचा थ्री अपॉन टू, तो यहाँ पर हम लिखेंगे थ्री अपॉन टू। तो 150 परसेंट को जब हमने फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया स्टूडेंट्स तो हमें आंसर मिला थ्री अपॉन टू। अब हम सी पार्ट को सॉल्व करेंगे। सी पार्ट में हमें दिया गया है 20 परसेंट, तो सबसे पहले हम 20 परसेंट को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। तो इसके सॉल्यूशन में हम लिखेंगे 20 percent is equal to twenty upon one hundred. अब देखिए स्टूडेंट्स, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगी। अब यहाँ पर बचा टू अपॉन टेन। अब हम टू को टेन से डिवाइड करेंगे। अब यहाँ पर डिनोमिनेटर में देखिए स्टूडेंट्स एक जीरो है, हम इस जीरो को डिनोमिनेटर से हटा देंगे और चेक करेंगे कि न्यूमरेटर में डेसिमल कहाँ पर है। न्यूमरेटर में तो टू है, यानी कहीं डेसिमल नहीं है, तो जब कहीं डेसिमल नहीं दिखता तो तो ये डेसिमल यहाँ से एक डिजिट लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होकर यहाँ आ जाएगा। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 0.2। देखिए स्टूडेंट्स, पहले ये डेसिमल यहाँ लास्ट में था और जब हमने डिनोमिनेटर से एक जीरो हटाया तो ये डेसिमल यहाँ से एक डिजिट लेफ्ट की तरफ शिफ्ट होकर यहाँ आ गया और डेसिमल से पहले आप ये जीरो लिख सकते हैं। इस जीरो की कोई वैल्यू नहीं होती है, ये सिर्फ लिखने का एक तरीका है। तो जब हमने 20 परसेंट को डेसिमल में कन्वर्ट किया तो हमें आंसर मिला 0.2। अब हम 20 परसेंट को कन्वर्ट करेंगे फ्रैक्शन में, तो यहाँ पर हम लिखेंगे स्टूडेंट्स 20 percent is equal to twenty upon one hundred. अब देखिए 20 परसेंट फ्रैक्शन में तो आ गया है, लेकिन अब हमें इस फ्रैक्शन को सिंपलेस्ट फॉर्म में लेकर आना है, यानी हम इस फ्रैक्शन को जितना काट कर दिखा सकते हैं उतना काट कर दिखाना है। अब देखिए स्टूडेंट्स, इस जीरो से ये जीरो कट जाएगी। अब यहाँ पर बचा टू अपॉन टेन। अब टू और टेन को भी आपस में सोल्व किया जा सकता है क्योंकि ये दोनों ही नंबर्स टू की टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को टू से काटेंगे। अब देखिए टू वन दा टू और यहाँ पर देखिए टू फाइव दा टेन। अब यहाँ पर बचा वन अपॉन फाइव, तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन अपॉन फाइव। तो जब हमने ट्वेंटी परसेंट को फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया तो हमें आंसर मिला वन अपॉन फाइव। अब हम डी पार्ट को सोल्व करेंगे। डी पार्ट में हमें दिया गया स्टूडेंट्स फाइव परसेंट, तो पहले हम फाइव परसेंट को डेसिमल में कन्वर्ट करेंगे। तो इसके सॉल्यूशन में हम लिखेंगे five percent is equal to five upon one hundred. अब हम डिनोमिनेटर से ये दोनों जीरो हटा देंगे और चेक करेंगे कि न्यूमरेटर में डेसिमल कहाँ पर है। अब देखिए न्यूमरेटर में फाइव है, कहीं डेसिमल नहीं दिख रहा, तो जब कहीं डेसिमल नहीं होता है तो डेसिमल यहाँ लास्ट में होता है। और अगर हम डिनोमिनेटर से दो जीरो हटाते हैं तो ये डेसिमल यहाँ से दो डिजिट लेफ्ट की तरफ शिफ्ट हो जाएगा।
तो इसका आंसर हमें मिलेगा 0.05। अब ये 0.05 कैसे आया स्टूडेंट्स? देखिए डेसिमल यहाँ पर लास्ट में था और हमें इसे दो डिजिट लेफ्ट की तरफ शिफ्ट करना था, तो पहले ये 5 को क्रॉस करेगा। अब 5 के लेफ्ट में तो कोई डिजिट नहीं थी, तो यहाँ पर हम ये 0 लगाएंगे। अब ये डेसिमल जो यहाँ पर था, अब ये इन दो डिजिट को क्रॉस करके लेफ्ट की तरफ यहाँ पर आ जाएगा और डेसिमल से पहले आप ये 0 लगा सकते हैं। इस जीरो की कोई इंपॉर्टेंस नहीं होती है, सिर्फ लिखने का एक तरीका होता है। तो जब हमने 5% को डेसिमल में कन्वर्ट किया तो हमें आंसर मिला 0.05। अब हम 5% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट करेंगे, तो यहां पर हम लिखेंगे 5% is equal to five upon one hundred. अब ये 5% फ्रैक्शन में तो आ गया है, लेकिन हमें इस फ्रैक्शन को सिंपलेस्ट फॉर्म में लेकर आना है, यानी हम इस फ्रैक्शन को जितना काट कर दिखा सकते हैं उतना काट कर दिखाना है। अब देखिए स्टूडेंट्स, 5 और 100 को आपस में सोल्व किया जा सकता है क्योंकि ये दोनों ही नंबर 5 के टेबल में आते हैं, तो हम इन दोनों नंबर्स को 5 से काटेंगे। अब देखिए 5 वन दा 5 और यहाँ पर देखिए 5 टू दा 10, ये 0 बचा तो ये 0 यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर बचा वन अपॉन ट्वेंटी, तो यहाँ पर हम लिखेंगे वन अपॉन ट्वेंटी। तो जब हमने 5% को फ्रैक्शन में कन्वर्ट किया तो हमें आंसर मिला वन अपॉन ट्वेंटी। आई।